तो hey guys welcome back to another new video. आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है आप लोगों के लिए, अगर आप लोग pi network पे माइन करते हो, क्योंकि इस वीडियो पे हम लोग pi network के काफ़ी सारे लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट्स के ऊपर बात करने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे kyc के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। अगर आपको kyc का स्लॉट नहीं मिला है या फिर आपका kyc पेंडिंग पे है तो इसका सोल्यूशन आपको इस वीडियो पे मिलने वाला है। साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे mainnet migration update के बारे में। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने mainnet Checklist का आठ स्टेप तो कंप्लीट कर लिया है, लेकिन लास्ट स्टेप जो है यानी कि माइग्रेट टू mainnet वाला स्टेप अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। तो इसका क्या लेटेस्ट अपडेट है, कब तक ये कंप्लीट हो जाएगा, ये आप लोग जानने वाले हो। एंड वीडियो के एंड तक हम लोग पाई के कुछ कम्युनिटी अपडेट्स के बारे में भी बात करेंगे, इससे आप अंदाजा लगा सकोगे कि पाई का प्राइस अभी के टाइम पे अलग अलग कंट्री पे क्या है और आने वाले टाइम पे कितना ज्यादा होने वाला है। सो वीडियो ओवरऑल बहुत ज्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, बिना स्किप करें तक जरूर देखना। चलिए आज के इस इंपॉर्टेंट वीडियो को करते हैं स्टार्ट। ऑलराइट गाइस, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं पेंडिंग kyc के अपडेट के बारे में। आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनका रिसेंटली या फिर काफी टाइम से kyc रिजल्ट जो है पेंडिंग है, राइट। आप लोगों को पता होगा पाई कोर टीम की तरफ से हमें रिसेंटली kyc रिगार्डिंग अपडेट देखने को मिला है और उसके बाद से kyc में जो है काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट किया जा रहा है, स्पेशली पेंडिंग kyc में। जितने भी kyc पेंडिंग थे उनमें से मैक्सिमम जो है वो अभी अनब्लॉक होने लग रहे हैं। बेसिकली जो है वो kyc रिजल्ट या तो फिर पास हो रहे हैं या फिर फेल हो रहे हैं। एंड ऑब्वियसली जितने भी लोगों का kyc पेंडिंग था तो कुछ ना कुछ मिस्टेक उन्होंने kyc करते वक्त किया था, जिसकी वजह से उन लोगों के kyc जो है अभी फेल हो रहे हैं। एंड अगर फेल होते तो आपका kyc आप दोबारा से खुद से ही कंप्लीट कर सकते हो, क्योंकि जितने भी लोगों का kyc फेल हुआ है उनको रीसबमिट का ऑप्शन दिया गया है, यानी कि दोबारा से वो अपना kyc को कंप्लीट कर सकते हैं। एंड बहुत सारे लोगों के कोई भी पर्टिकुलर रीजन की वजह से kyc फेल हुआ है तो वो लोग वो चीज जो है खुद से भी सुधार सकते हैं। अगर आपका kyc रिसेंटली या फिर काफी टाइम से पेंडिंग पे है तो आपको सिंपली पाई ब्राउजर ओपन करना है, देन kyc के ऑप्शन पे आपको जाना है। वहां पे आपको दिख जाएगा कि किस रीजन की वजह से आपका kyc फेल हुआ है। एंड kyc रिजल्ट के पेज में ही आपको रीसबमिट का ऑप्शन भी मिला होगा, तो रीसबमिट पे क्लिक करके दोबारा से आप रीसबमिट भी कर सकते हो, या कोई भी पर्टिकुलर रीजन होगा तो वो भी आपको वहां पे शो होने लगेगा, उसको आप खुद से ही जो है करेक्ट कर सकते हो। अगर पाई ब्राउजर ओपन करके kyc के ऑप्शन पे जाने के बाद आपको वहां पे इन प्रोग्रेस शो हो रहा है, that means कि आपका kyc जो है अभी तक पेंडिंग है। अगर इन प्रोग्रेस शो हो रहा है तो उसके लिए भी एक सोल्यूशन है। रिसेंटली आपको पता होगा पाई कोर टीम की तरफ से एक नया गूगल फॉर्म भी रिलीज किया गया है, तो वो फॉर्म को आपको जरूर से फिल कर देना है।
वो
फॉर्म कहाँ से मिलेगा और किस तरीके से फिल करना है इसके रिगार्डिंग मैंने एक कंप्लीट वीडियो भी बना रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर ऊपर आई बटन पर आपको लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके देख लीजिए और वो फॉर्म को फिल कर दीजिए। देखो बहुत सारे लोगों का kyc form fill करने के बाद भी जो है इन प्रोग्रेस शो हो रहा है, यानी कि पेंडिंग है, राइट। तो ऐसे में दूसरा और कोई भी ऑप्शन नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा पाई का कम्युनिटी बहुत ज्यादा लार्ज है और आपके जैसा हजारों लोगों ने वो फॉर्म को फिल किया है, तो आपको पेशेंस के साथ वेट करना पड़ेगा जब तक कोई रिजल्ट ना आ जाए।
है। आप
आपको सिंपली kyc के ऑप्शन पे जा करके रेगुलर जो है चेक करते रहना है। ओके, आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको kyc के लिए अभी तक स्लॉट ही नहीं मिले हैं, राइट। तो मैं बता दूं थर्टी डेज आपको मिनिमम जो है माइन करना पड़ता है, तब आप kyc के लिए एलिजिबल होते हो एंड तभी kyc का स्लॉट ऑटोमेटिकली आपके पाई अकाउंट पे आ जाता है। आप में से जितने भी लोग रिसेंटली pi network पे माइन करना स्टार्ट किए हैं, कम से कम 30 माइनिंग सेशन आप कंप्लीट कर लो, फिर आप kyc का ऑप्शन पे जाओगे तो आपको वहाँ पे kyc का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
है। गा।
kyc कैसे करता है अगर नहीं पता है तो इसका भी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जरूर जाके चेक कर लेना।
ना।
एंड बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो काफी टाइम से माइन करने के बावजूद भी उनको kyc slot अभी तक नहीं मिला है।
तो
इसका पॉसिबल रीजन ये हो सकता है कि आपने अपने फोन पे दो तीन पाई अकाउंट जो है लॉग इन किया होगा या फिर आपने पाई के कोई भी कम्युनिटी गाइडलाइंस को वायोलेट किया होगा। उस केस में भी आपको वो गूगल फॉर्म को फिल करके वेट करना पड़ेगा।
गा।
देखो जितना ज्यादा हो सके पाई कोर टीम के तरफ से kyc को अनब्लॉक किया जा रहा है अभी के टाइम पे, यानी कि kyc के प्रॉब्लम को धीरे-धीरे सॉल्व किया जा रहा है, तो आपको पेशेंस जो है जरूर यहाँ पे रखना पड़ेगा। ऑल राइट गाइज, अभी हम लोग बात करते हैं mainnet migration update के बारे में। आप में से, से काफी सारे लोग हैं जिन्होंने mainnet Checklist का आठ स्टेप तो कंप्लीट कर लिया है, लेकिन लास्ट स्टेप यानी कि माइग्रेट टू mainnet वाला स्टेप अभी तक जो है कंप्लीट नहीं हुआ है, राइट।
में
मैं आप लोगों को बता दूं लास्ट स्टेप कंप्लीट होने में पंद्रह से बीस दिन टाइम लग जाते हैं, कुछ केसेस में जो है इससे भी ज्यादा टाइम लगते हैं, क्योंकि माइग्रेशन जो है क्यू के साथ साथ बहुत सारे चीजों के ऊपर डिपेंड करके कंप्लीट किए जाते हैं और ये मैनुअली किया जाता है।
हैं।
तो कम्युनिटी लार्ज होने के कारण जो है यहाँ पे लोगों के लास्ट स्टेप कंप्लीट होने में डिले हो रहे हैं।
हैं।
स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो हमने माइग्रेशन डाटा ओपन कर रखा है और डेली बेसिस में अभी के टाइम पे जो है चार से छह लाख पाई माइग्रेट हो रहे हैं लोगों के वॉलेट पे।
पे।
ऑल्दो ये नंबर्स पहले से काफी कम हो चुका है, लेकिन migration प्रोसेस पाउस नहीं किया गया है, धीरे धीरे लोगों के वॉलेट पे पाई माइग्रेट हो रहे हैं।
ले।
वहीं पे न्यू वॉलेट क्रिएशन भी पहले से काफी कम हो चुका है। डेली बेसिस पे हजारों में लोग जो है mainnet Checklist complete करते हैं, किसी के एक सौ पाई, किसी के एक हजार, किसी के दस हजार पाई जो है यहाँ पे माइग्रेशन पे लगा हुआ रहता है, राइट।
हैं। तो
उस हिसाब से देखा जाए migration प्रोसेस स्लो है, लेकिन ये कंटिन्यू है। तो अगर आपका नंबर अभी तक नहीं आया है डेफिनेटली बहुत जल्द आने वाला है।
है।
एक और स्क्रीनशॉट आप लोग स्क्रीन पे देख सकते हो। अभी के टाइम पे एवरी वीक में 50 मिलियन पाई करके जो है मेन वॉलेट से डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट में माइग्रेट हो रहे हैं।
हैं।
डिस्ट्रीब्यूशन वॉलेट से ही हम और आप जैसे लोगों के पाई वॉलेट में पाई माइग्रेट होते हैं। तो इतना तो आपने देख ही लिया है कि migration प्रोसेस कंटिन्यू है और डेली बेसिस में लोगों के वॉलेट में पाई माइग्रेट हो रहे हैं।
हैं।
आपको पेशेंस के साथ वेट करना है। अगर आपने कुछ मिस्टेक नहीं किया डेफिनेटली आपका भी नंबर बहुत जल्द आने वाला है। आप लोग को बता दूं migration प्रोसेस कंप्लीट ना होने का सबसे बड़ा रीजन है अकाउंट सिक्योर ना होना।
है।
आपको अपने अकाउंट को जरूर से सिक्योर करना है, यानी कि मोबाइल नंबर और फेसबुक से और ईमेल आईडी से जरूर से वेरीफाई कर लेना है, तभी आपका लास्ट स्टेप जो है कंप्लीट होगा, तभी जो भी पाई आपने माइन किया है वो आपके वॉलेट में ट्रांसफर होगा। प्रोफाइल के सेक्शन पे जाकर भी मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और फेसबुक को जो है वेरीफाई कर सकते हो। अदरवाइज आप mainnet Checklist ओपन करके भी जो है सिक्योर अकाउंट पे जा करके मोबाइल नंबर और फेसबुक वेरीफाई कर सकते हो। कैसे अकाउंट को सिक्योर करते हैं इसके रिगार्डिंग ऑलरेडी एक वीडियो बना रखा है, नीचे डिस्क्रिप्शन पे उसका लिंक मिल जाएगा, जरूर जाके चेक कर लेना। आप में से बहुत सारे लोगों ने mainnet Checklist का कोई ना कोई स्टेप को जो है छोड़ के रखा है, तो ऐसा आपको नहीं करना है, आठों स्टेप को आपको कंप्लीट करना है, तभी जाके आपका लास्ट स्टेप जो है वो पाई कोर टीम के द्वारा कंप्लीट किया जाता है।
तो
माइग्रेशन को लेकर के ओवरऑल मैं यही कहना चाहता हूँ कि अगर सब कुछ आपने सही तरीके से कंप्लीट किया है तो थोड़ा सा डिले भी होगा, लेकिन आपका लास्ट स्टेप जो है कंप्लीट होगा, आपका माइन किया हुआ पाई आपके वॉलेट में जरूर से ट्रांसफर हो जाएगा।
ऑलराइट
गाइज, अभी हम लोग बात करते हैं पाई के कुछ कम्युनिटी अपडेट्स के बारे में।
देखो
इंडिया में पाई का हाइप उतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन अलग अलग कंट्री में जैसे चाइना, फिलीपींस, वियतनाम, इन देशों में पाई का हाइप बहुत ज़्यादा मचा हुआ है।
इन
देशों में अभी से ही जो है पाई का वैल्यू को बहुत ज़्यादा मात्रा में एक्सेप्ट किया जा रहा है। स्क्रीन पे आप लोग देख ही सकते हो लोग पाई कॉइन से किस तरीके से आईफोन वगैरह बाई कर रहे हैं। पाई चेन मॉल जैसा ऐसे बहुत सारे ई कॉमर्स वेबसाइट ऑलरेडी जो है यहाँ पे पाई के इकोसिस्टम पे बिल्ड हो चुके हैं, जहाँ पे आप पाई कॉइन से शॉपिंग वगैरह कर सकते हो। एंड ना ही सिर्फ ऑनलाइन बल्कि इन देशों में पाई का ऑफलाइन बार्टर ट्रेडिंग भी होते हैं, जहाँ पे लोग ऑफलाइन में पाई के बदले में सामान जो है बाय सेल करते हैं। एंड पाई का प्राइस इन देशों में एक दो डॉलर नहीं बल्कि तीन लाख चौदह हजार एक सौ उनसाठ डॉलर के अकॉर्डिंग एक्सेप्ट होते हैं।
हैं।
इसको अगर आप इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करोगे तो ये बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो ये प्राइस फिक्स नहीं है, लोगों का मानना है कि ये पाई का जीसीबी वैल्यू है और आने वाले टाइम पे पाई का वैल्यू इतना ज़्यादा होने वाला है जो कि नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है।
है। है।
इसके बावजूद भी लोगों को पाई के ऊपर इतना भरोसा है कि वो लोग तीन लाख चौदह हजार एक सौ उनसाठ डॉलर के अकॉर्डिंग पाई का बार्टर ट्रेड कर रहे हैं अभी के टाइम पे ही। इंडिया में अगर आप देखोगे तो एक पाई का वैल्यू जो है वो बीस से पच्चीस रुपए तक ही है, लेकिन बाहरी देशों में इसका प्राइस बहुत ज़्यादा में अभी एक्सेप्ट किया जा रहा है। इसका प्रूफ भी आप लोग देख ही सकते हो। तो अभी आपके ऊपर है कि आप अपने पाई कॉइन को होल्ड करना चाहते हो या फिर सेल करना चाहते हो बीस पच्चीस रुपये में। मैं इतना सजेस्ट जरूर करना चाहूंगा, अगर आपको कोई भी फाइनेंशियल इशू नहीं है तो आप अपने पाई कॉइन को होल्ड करके रख लो, क्योंकि आपने यहाँ पे कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, फ्री में आपको ये कॉइन मिला है, राइट। और अगर आप एक हज़ार पाई भी होल्ड करके रखते हो तो इन फ्यूचर इसका प्राइस तीन लाख चौदह हज़ार के जगह पे सिर्फ तीन डॉलर भी होगा, तो आप जो है यहाँ पे लखपति बन सकते हो।
तो
चॉइस आपके ऊपर है कि आपको क्या करना है।
है।
देखो, ओपन mainnet के लिए जो भी गोल्स पाई कोर टीम के तरफ से रखा गया है वो अगर फुलफिल हो जाता है तो एक साल के अंदर ही जो है पाई का ओपन mainnet लॉन्च होने के चांसेस हंड्रेड परसेंट है। तो अगर इतना दिन होल्ड करके रख लिया है, एक साल और आप जो है होल्ड कर लीजिए अपने पाई कॉइन को।
को।
बट हाँ, अगर आपका फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, आपको अभी के टाइम पे पैसों की नीड है, आप अपने पाई कॉइन को सेल करना चाहते हो तो वो भी आप अभी कर सकते हो। अपने पाई कॉइन को कैसे सेल करना है इसका भी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, जरूर जाकर चेक कर लेना। वो वीडियो देखने के बाद आसानी से दो मिनट के अंदर ही आप अपने पाई कॉइन को सेल कर पाओगे और उसके बदले में जो भी अमाउंट मिलेगा वो आप अपने बैंक अकाउंट पर ले पाओगे। गाइज I hope कि ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल लगता है तो एक लाइक जरूर कर देना, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। और pi network के बारे में और भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन पे जा करके pi network का प्लेलिस्ट आप लोग चेक कर सकते हो, वहाँ पे सभी टाइप के वीडियोज़ आप लोगों को मिल जाएंगे। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से बहुत जल्द नेक्स्ट और एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।